Hi friend, welcome to my YouTube channel light of GS में आपका स्वागत है। मैं आपको लेकर दृष्टि का Bpsc Set Practice लेकर आया हूं। तो चलिए आज देखते हैं दृष्टि का Set Practice नंबर टू, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत परिषद अधिनियम 1909। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू है, संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यह लागू नहीं किया जा सकता है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री हम देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद थ्री के तहत संसद के एक कानून द्वारा संभव नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नए राज्यों का प्रवेश। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा फहराना किस अनुच्छेद के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के वन के ए में। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अनुच्छेद इक्यावन आपको भारत की विदेश नीति से संबंधित है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, निम्नलिखित में कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना एवं हिंसा से दूर रहना, ये आपको कर्तव्यों, मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, राष्ट्रपति पांच वर्ष तक अपने पद पर रहता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अपने पद ग्रहण के दिन से पांच वर्षों तक रहता है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से किसके संबंध में राज्यसभा का अनन्य अधिकार है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक नई अखिल भारतीय सेवा को सृजित सृजन हेतु संतुष्टि करना। इस प्रकार इसका राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद दो सौ।
क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में जिला स्तर पर उपभोक्ता विवाद निवारण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं, आपको सही नहीं। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद गठित करने के लिए अधिकृत है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, राष्ट्रपति। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, त्रिपुरा में लागू होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए में है अनुच्छेद तीन सौ अंठावन संपूर्ण देश में लागू होते हैं, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ पूरे देश या उसके एक भाग पर लागू हो सकता है। दो में है आपातकाल की घोषणा को अनुमोदित करने वाला संकल्प केवल लोकसभा द्वारा पारित किए जाते हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक आपको सही है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन है, गुलाम का गुलाम किसे कहा गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इल्तुतमिश को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, फिफ्टीन है, निम्न मुस्लिम बादशाहों में में किस एक ने मूल नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, अरब यात्री इब्न बतूता किस सुल्तान के काल में भारत आया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आपको इब्न बतूता भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, गुजरात राज का वास्तविक संस्थापक कौन था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अहमद शाह प्रथम गुजरात राज का वास्तविक संस्थापक था। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, मालवा राज के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, मालवा की राजधानी जोधपुर थी। ये आपका सत्य है, असत्य है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से किस यात्री ने अपने वृत्तांत में लिखा कि विजयनगर साम्राज्य रोम जैसा विशाल प्रतीत होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, डोमिंगो पायस ने लिखा है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 देखेंगे, सूची 1 और सूची 2 दिया गया है, आपको इसमें मिलान करना है। सूची 1 में दार्शनिक है और सूची 2 में दर्शन है, तो ए में मिलाना है रामानुज है, तो रामानुज आपको विशिष्टाद्वैत है। बी में है माधवाचार्य, माधवाचार्य होंगे द्वैत होंगे 3। सी में है, सी में है निम्बार्क, तो निम्बार्क का हो जाएगा आपको द्वैता द्वैत होंगे 2। डी में है बल्लभाचार्य, तो इसका 1 होगा शुद्ध द्वैता। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको बी, 1 का 4, बी का 3, सी का 2 और डी का 1 होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपको बी होगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, शेख निजामुद्दीन औलिया मुल्तान। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ये आपका सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे, मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है, यह क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सूबा और परगना के बीच क्षेत्रीय इकाई था, लेकिन सरकार का समानार्थी नहीं था। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 है, अष्टप्रधान मंत्री परिषद थी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मराठा प्रशासन में। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, लखनऊ आपका सुमेलित नहीं है, क्योंकि अठारह सत्तावन का विद्रोह में मौलवी लियाकत अली ने नेतृत्व किया था, इलाहाबाद से किए थे। इस प्रकार ये सुमेलित नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यवस्था के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन से पूर्व भारत में विभिन्न भागों में हुए विद्रोह को सही घटनाक्रम के अनुसार रखे। आपका ए में है बंगाल का सिपाही विद्रोह, दो में है कच्छ का विद्रोह, थ्री में है बेल्लौर का सिपाही विद्रोह और फोर में है संथाल विद्रोह, फाइव में है कोल विद्रोह। आपको इसको मिलान करना है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। फर्स्ट में बंगाल का सिपाही विद्रोह, फिर हो जाएगा आपको बेल्लौर का सिपाही विद्रोह, उसके बाद होगा कच्छ का विद्रोह, उसके बाद होगा आपको कोल का विद्रोह, फिर फोर होगा संथाल का विद्रोह। इस प्रकार आपका राइट आंसर ए होगा, एक तीन दो पाँच चार होगा। Next question, question number twenty six है, समाज सुधारक राजा राम मोहन राय के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन कथन गलत है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, राजा राम राय उस संभ्रांत वर्ग से थे जिसकी शक्ति चिरस्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट लागू करने पर काम हो कम हो गई थी। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, लॉर्ड डफरिन ने कहकर उपहास किया था। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, निम्नलिखित में से एक भारत सरकार अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषताओं में से नहीं थी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अपशिष्ट विषय प्रांतीय विधायकों को आवंटित किए गए थे, ये आपको नहीं था। इस प्रकार राइट आंसर नहीं पूछा है तो राइट डी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखेंगे, सूची वन और सूची टू है, जिसमें सुलमित कीजिए और सही उत्तर को चुनिए। ए में है पुस्तक, दो में है लेखक, आपको इसमें मिलान करना है। ए में है the story of my deportation, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री होगा लाला लाजपत राय। बी में है गीता रहस्य, गीता रहस्य का होगा आपको फोर बाल गंगाधर तिलक। सी में है ए नेशन इन मेकिंग, इसका राइट होगा वन सुरेंद्र नाथ बनर्जी। डी में है इंडिया विश फ्रीडम, इसका राइट होगा टू मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर होगा आपको ए, एक का तीन, बी का चार, सी का वन और डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित घटनाओं के काल अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चुनिए। तो आपको चुनने का रहा, ए में है साइमन आयोग की नियुक्ति, दो में है जलियांवाला बाग हत्याकांड और थ्री में है महात्मा गांधी की डांडी यात्रा और चार में है फिरोज शाह मेहता की मृत्यु। तो हम देखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ए, चार दो एक और तीन होगा।
क्योंकि फिरोज शाह मेहता की मृत्यु 5 नवंबर 1915 को हुई। साइमन आयोग की नियुक्ति राज सचिव बर्केन हेडन ने की थी। 8 नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को साइमन कमीशन का गठन किया गया। महात्मा गांधी इरविन द्वारा 11 सूत्री मांगों के न माने जाने के विरोध में 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से अपने 78 अनुयायियों के साथ सत्याग्रह की शुरुआत की। 5 नवंबर 1930 को गुजरात के समुद्र तट पर डांडी गांव पहुंचे, जिसे डांडी मार्च के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार आपका राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, अक्टूबर 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रबंध संबंध में क्या सत्य नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, विनोबा भावे प्रथम जबकि सरदार पटेल दूसरे सत्याग्रही थे। ये आपका राइट आंसर सी होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर 32 है, निम्नलिखित में से कौन कथन गलत है? गलत पूछा है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, दूसरे गोलमेज सम्मेलन के बाद महात्मा गांधी लॉर्ड इरविन के साथ समझौता किया, ये आपका गलत है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में उषा मेहता की ख्याति क्या थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, भारत छोड़ो आंदोलन के समय गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु था। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 34 है, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर हड़प्पा नगर प्राप्त हुए हैं? ए में है सिंधु पाकिस्तान, दो में है गुजरात भारत, थ्री में है राजस्थान भारत, फोर में है हरियाणा भारत, फाइव में है पंजाब भारत। नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर को चयन करना है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, 1 2 3 4 और 5 आपका सभी सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 35 है, ऋग्वेद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? ए में है इन इससे 2000 से अधिक श्लोक हैं जिन्हें सूक्त कहते हैं। दो में है इन श्लोकों की रचना पुरुषों द्वारा की गई है। नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चुनना है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो। ऋग्वेद में 1000 से अधिक श्लोक हैं जिसे सूक्त कहा गया है। इसकी रचना विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति में की गई है। अधिकांश सूक्तों की रचयिता सीखने और सिखाने वाले पुरुष थे। कुछ श्लोकों की रचनाओं महिलाओं ने भी की थी। इस प्रकार इसका राइट आंसर डी होगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, सिकंदर के भारत आक्रमण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उसके द्वारा भारत पर आक्रमण के समय मगध पर मौर्य वंश का शासन था। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखेंगे, बुद्ध की जीवनी की रचना बौद्ध साहित्य में विशेष स्थान रखती है। निम्नलिखित में कौन बुद्ध की पूर्ण जीवनी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ललित विस्तार। ललित विस्तार एक महायान बौद्ध सूत्र है जिसमें गौतम बुद्ध की पूर्ण जीवनी है, अतः राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखेंगे, हिंद यवन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है इस इन्होंने गंधार प्रांत पर शासन किया। दो में है अनेक प्रकार के सिक्के चलाए। थ्री में है इनके शासकों में कुछ बौद्ध बने, कुछ विष्णु के उपासक। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक, दो और तीन आपका सभी सत्य। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में से किसकी देखभाल अग्राहिक नामक अधिकारी करता था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, धार्मिक न्याय का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस ग्रंथ में लिच्छवी के लिए राज्य शब्दोपजीवी संघ शब्द का प्रयोग किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अर्थशास्त्र में किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, नालंदा विहार का विध्वंस किया था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बख्तियार खिलजी ने नालंदा विहार को विध्वंस किया था। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मलिक जॉनी को इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार नियुक्त किया था। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, बिहार का वह रसोइया जिसने 1917 में महात्मा गांधी की हत्या के प्रयास को विफल कर उनके भोजन में मिले जहर से उनकी जान बचाई थी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बतख मियां। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, उन्नीस सौ सैंतीस से 1938 के दौरान बिहार में बर्खास्त आंदोलन किसके द्वारा किया गया था?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, स्वामी सहजानंद सरस्वती द्वारा बर्खास्त आंदोलन किया गया था। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 45 है, कब बिहार पहली बार ब्रिटिश शासित भारत के तहत बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1912 में अलग हुआ था। क्वेश्चन नंबर 46 है, किस राज्य की अन्य देशों से भौगोलिक सीमाएं जुड़ी हुई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, हरियाणा का। कहता है किस राज्य के अन्य देशों की भौगोलिक सीमाएं नहीं जुड़ी हुई है? तो आपको राइट आंसर डी होगा, हरियाणा। क्वेश्चन नंबर 47 है, किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच कश्मीर घाटी स्थित है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, भारत की दूसरी बड़ी नदी बेसिन कौन है? इसका राइट आंसर होगा option C, Godavari basin. Question number 49 है, भारत में वर्षा की अधिकतम मात्रा किससे प्राप्त होती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर 15 है, निम्नलिखित दो कथन दिए गए हैं, एक का अभिकथन तथा दूसरे का कारण आर कहा गया है। दिए गए कूट को सही उत्तर को चयन कीजिए। अभिकथन में है, इसमें पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश भारत के प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्य है। कारण आर में है, सुअप्रवाहित उर्वर भूमि शीतकाल में 10 डिग्री से 15 डिग्री से तापमान एवं लगभग 75 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा गेहूं के उत्पादन के लिए आवश्यक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एस और आर दोनों सही हैं तथा आर एस की सही व्याख्या है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 51 है, निम्नलिखित में से किस जनगणना दशक में लिंग अनुपात में भारत में सबसे अधिक गिरावट दर्ज की गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 1961 से 71 के बीच में भारतवर्ष में सबसे अधिक गिरावट दर्ज की गई है लिंग अनुपात में। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 52 है, जनगणना 2011 के अनुसार स्त्री पुरुष अनुपात के संबंध में भारतीय राज्यों का सही अवरोही क्रम निम्नलिखित में से कौन सा है?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 53 है, ब्रह्मांड में पदार्थ की उपस्थिति तथा वितरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको ए में है दृश्यमान पदार्थ ब्रह्मांड के अधिकांश हिस्से का निर्माण करता है। दो में है ब्रह्मांड के विस्तार के लिए गुप्त ऊर्जा उत्तरदायी है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 54 देखेंगे, विश्व में सबसे अधिक कोयला उत्पादन करने वाला देश है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चीन आपको कोयला उत्पादन करने वाला विश्व में सर्वाधिक है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 55 देखेंगे, कुंग जो विश्व के विलुप्त प्रजाति है उसका निवास क्षेत्र है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अफ्रीका। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 56 है, निम्नलिखित में से कौन एक नवीन वलित पर्वत नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, सियरा नेवादा, ये वलित पर्वत नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 57 है, कुल कांगड़ी कुला कांगड़ी पर्वत शिखर निम्नलिखित में किस देश में स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भूटान में। कुला कांगड़ी पर्वत शिखर आपको भूटान में स्थित है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 58 है, निम्नलिखित देशों में से किसमें पंपास घास का मैदान स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अर्जेंटीना में आपको पंपास घास का मैदान स्थित है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 59 है, अधोलिखित में कौन सा जीव जैवमंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जनसंख्या, समुदाय, पारिस्थितिकी तंत्र और भूदृश्य है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 16 है, बिहार में बांगर मृदा मिलती, मृदा मिलती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा और मुजफ्फरपुर क्षेत्र में मिलती है। क्वेश्चन नंबर 61 है, त्रिवेणी नहर का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गंडक नदी पर आपको त्रिवेणी नहर का निर्माण किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 62 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको ए में है, वर्तमान में बिहार में छह जिलों में ग्यारह चीनी मिल प्रचलन में है।
जिसमें नौ चीनी निजी क्षेत्र में और दो सार्वजनिक क्षेत्र की है। दो में है चीनी मिलों का संकेंद्रण उत्तर पश्चिम बिहार में है। तो कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में अंतरिक्ष मिशन है और सूची टू में अन्वेषण है। आपको इसमें मिलान करना है, तो मिलान करना है तो इसका आपको देखना है कि परसीवेरेंस वीरेंस आपको हो जाएगा थ्री, सॉरी आपको परसीवीरेंस हो जाएगा आपको मंगल, बी का होगा चांग ई सिक्स थ्री हो जाएगा और लूस, लूसी हो जाएगा आपको दो बृहस्पति, डी में है न्यू होराइजन्स आपका वन हो जाएगा। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर सी होगा। एक का चार, बी का तीन, सी का दो और डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक सायन है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी शहद। Next question, question number sixty five है, भारत की पहली हाइपर वेलोसिटी विस्तार सुरंग परीक्षण सुविधा किसके द्वारा विकसित की गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी आईआईटी कानपुर के द्वारा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, अंतरिक्ष मलबे को न्यूनीकृत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से भारतीय पहले की गई है? ए में है पोम थ्री मिशन, प्रोजेक्ट नेर N E T R नेटर, द जीरो डेब्रिस चार्टर। नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर को चुनना है। तो आपको राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एक और दो। आपको P O E M three mission और टू में है प्रोजेक्ट। इस प्रकार आपको एक और दो सही है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, नासा के अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर किस अंतरिक्ष यान से उड़ान भरे थे जब वे हीलियम रिसाव और कई थ्रस्टर विफलताओं के कारण अंतरिक्ष में फंस गए हैं? इसका राइट आंसर होगा option A Boeing C S T hundred Starliner से भरे थे। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, हाल ही में चर्चा में रहा ओबिलिक्स है एक। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन एक। ऑप्शन ए, मानव शरीर में मौजूदा विषाणु जैसे तत्व की खोजा गया एक नवीन वर्ग है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 69 है, तापन के कारण पदार्थों में होने वाली परासरण के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन एक सही नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जैसे जैसे बर्फ पिघलती है इसमें 4 डिग्री सेंटीग्रेड एक समान परासरण होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, ध्वनि की तीव्रता और प्रबलता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है, तीव्रता ध्वनि का वह लक्षण है जिसके अनुसार उसका मोटा या पतला होना निर्धारित होता है। दो में है, प्रबलता ध्वनि के लिए कानों की संवेदनशीलता की माप है। उपयुक्त में से कौन कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर 71 है, निम्नलिखित में से कौन वह भौतिक घटना है जिसके आधार पर एक सरल पारदर्शी पेरिस्कोप कार्य करता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रकाश का परावर्तन। क्वेश्चन नंबर 72 है, सामान्यतः पदार्थ द्रव की तीन अवस्थाएं ठोस, द्रव, गैस होती है। पदार्थ के इन अवस्थाओं के अभिलक्षणिक गुण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है, ठोस एवं द्रव की तुलना में गैसों की संपीड्यता संपीड्यता काफी कम होती है। दो में है, द्रव में ठोस, द्रव और गैस तीनों का विसरण संभव है। तो इसका आपको संभव है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको बी, केवल दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, ताजे घावों के लिए आयोडीन का टिक्चर एक प्रतिरोधी एंटीसेप्टिक है। यह तात्विक आयोडीन का एक तनु विलयन है जिसमें नहीं होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एसीटोन नहीं होता है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। आपको क्वेश्चन नंबर 74 है, सूची 1 और सूची 2 दिया गया है, आपको सुमेलित करना है सूची 1 और सूची 2 से, तो आपको मिलान करना है। तो ए में है मॉर्फिन, तो मॉर्फिन जो है आपको, आपको 3 होगा, एना एनाल्जेसिक होगा। बी में है सोडियम, तो सोडियम को आपको क्रोसिन तेल में रखा जाता है, इस प्रकार 4 होगा। सी में है बोरिक अम्ल, तो बोरिक अम्ल होगा तो 1 होगा, एंटीसेप्टिक होगा। डी में है जर्मन सिल्वर, तो आपको मिश्र धातु होगा। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर डी होगा। 1 का 3, बी का 4, सी का 1 और डी का 2 होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा।
क्वेश्चन नंबर 75 है, निम्न में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जिप्सम में विद्यमान है। क्वेश्चन नंबर 76 है, कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाले डिटर्जेंट है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बिस्मेट है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 77 है, निम्नलिखित युग्मों में विचार कीजिए, आपको पॉलीमर और उपयोग है। एक वन में है टेफ्लॉन या टेलीविजन कैबिनेट बनाने में, दो में है टेरिलीन वस्त्र उद्योग में, थ्री में है पॉलीस्टायरीन नाक स्टिक कुकिंग बर्तन बनाने में। उपयुक्त में से कौन सुमेलित है? इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 76 देखेंगे, कपड़े साफ करने के प्रयोग होने वाले डिटर्जेंट है, डिटर्जेंट है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सल्फोनेट होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 77 है, निम्नलिखित युग्मों में विचार कीजिए, एक में पॉलीमर है और दो में उपयोग है। ए में है टेफ्लॉन टेलीविजन कैबिनेट बनाने में, बी में है टेरिलीन वस्त्र उद्योग में, थ्री में है पॉलीस्टायरीन नाक नन स्टिक कुकिंग बर्तन बनाने में। तो उपयुक्त में से कौन सुमेलित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, केवल दो आपका सही होगा, टेरिलोन वस्त्र उद्योग में। ये आपका गलत है, ये भी गलत है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा, केवल दो। क्वेश्चन नंबर 78 है, जुगाली करने वाली पशु रूमिनेट के संदर्भ में क्या सही है? ए में है, इन पशुओं में आमाशय में चार प्रकोष्ठ होते हैं। बी दो में है, इन पशुओं में भोजन का पाचन विशेष जीवाणु प्रोटोजोआ एवं कवकों की सहायता से होता है। थ्री में इन पशुओं को पाचन तंत्र सेलुलोज को पाचन करने में सक्षम नहीं होता है। तो दिए गए कूट को आपको उत्तर को चयन करना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो। तो आपको एक और दो आपका सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, question number seventy nine, question number seventy nine देखेंगे, निम्नलिखित में कौन भाग वनस्पति और जंतु दोनों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, कोशिका कला और कोशिका द्रव्य केंद्रक आपको पाए जाते हैं। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है और इसमें आपको सुमेलित करना है। सूची वन में कोशिका अंगक है और सूची टू में प्राकारी है, आपको इसमें मिलाना है।
तो आपको इसमें देखना है, ए में है माइटोकॉन्ड्रिया, तो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया आपको चार, एटीपी निर्माण समावास। बी में है क्लोरोप्लास्ट वन, प्रकाश संश्लेषण। सी में है राइबोसोम टू होगा प्रोटीन संश्लेषण। डी में है लाइसोसोम थ्री होगा अंतः कोशिकाएं पाचन। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर आपको सी होगा। एक का चार, बी का वन, सी का दो और डी का तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 81 है, सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में हार्मोन है और सूची टू में कार्य है, तो आपको मिलान करना है। तो ए में है जेबरलिन, तो जेबरलिन आपका हो जाएगा दो, कोशिका के विकास को नियंत्रित करना। बी में है ऑक्सीटोसिन वन हो जाएगा, शिशु जन्म और दुग्ध स्राव के समय आवश्यक मांसपेशियां के संकुचन का संकेत। सी में है एबेसिक अम्ल, तो एबिसिक अम्ल हो जाएगा आपको चार, पौधे में पाए जाने वाला स्टेट स्ट्रेस हार्मोन। डी में है वेसोप्रेसिन, तो आपको तीन हो जाएगा, मूत्र में पानी की मात्रा को नियंत्रित करना होता है। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर बी होगा। एक का दो, बी का वन, सी का चार और डी का तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 82 है, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में आरंभ होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आमाशय में आरंभ होता है। क्वेश्चन नंबर 83 है, निम्नलिखित में से कौन अलैंगिक प्रजनन का तरीका नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, संयोजन। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 84 है, निम्नलिखित में कौन अनुवांशिक विकार है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में सभी, haemophilia, sickle cell anaemia, thalassaemia और सिजोफ्रेनिया, आपको सभी अनुवांशिक शिकार। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 85 है, श्वसन निम्नलिखित में से कैसी अभिक्रिया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 86 है, मच्छरों को नियंत्रण हेतु प्रयोग प्रयोग होने वाली कीटभक्षी मछली है।
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी गैम्बूसिया। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 87 है, प्रोजेक्ट ब्रेन वेव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कृत्रिम बुद्धिमत्ता से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 है, क्लोनिंग, क्लोनिंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है यह एक अलैंगिक विधि है। दो में इसके माध्यम से कैंसर जैसी घातक बीमारियों पर अंकुश लगाया जा सकता है। थ्री में इस तकनीक के माध्यम से वृद्ध अवस्था में युवा अवस्था की ओर लौटना संभव हो सकता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक दो और तीन। आपको एक दो तीन सभी सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 89 है, यह प्रयोग तीन ऐसे अंतरिक्ष यानों को काम में लाएंगे, लाएगा जो एक समबाहु त्रिभुज की आकृति में उड़ान भरेंगे, जिसमें प्रत्येक भुजा एक मिलियन किलोमीटर लंबी है और यानों के बीच लेजर चमक रही होगी। कथित प्रयोग किसे संदर्भित करता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एवो, एवो वर्ल्ड का, एवो वर्ल्ड लिस का, लिजा का, एल I S लिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, नेट न्यूट्रलिटी वह सिद्धांत है जिसके तहत, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इंटरनेट सेवा प्रदाताओं को गंतव्य स्रोत और सामग्री को ध्यान में रखे बिना निष्पक्ष भाव से सभी आंकड़ों को प्रेषण करना चाहिए। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 91 है, फोटोवोल्टाइक सेल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए में है, यह सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। दो में है, इसमें विशुद्ध पॉलीक्रिस्टलाइन सिलिकॉन का प्रयोग होता है। थ्री में है, यह सेल प्रकाश के विद्युत चुम्बकीय सिद्धांत पर कार्य करता है। उपयुक्त में से कौन सा उत्तर को सही उत्तर को चुनिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक दो और तीन आपका सभी सही। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 92 है, डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, मानव रहित हवाई ड्रोन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 93 है, निम्नलिखित में से किसे आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है? इसका राइट आंसर होगा option D, Adam Smith. Question number 94 है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक ब्रिटिश अर्थशास्त्री जॉन मेनार्ड कीन्स द्वारा लिखी गई है? ए में है the general theory of employment interest and money, दो में है the theory of moral sentiments, three में है the economic consequences of the peace, four में है प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल Economic. नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चुनना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और तीन आपका राइट होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 95 है, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का कार्य है? ए में है विनिमय का माध्यम, दो में मूल्य का माप, थ्री में मूल्य का भंडारण, थ्री में भविष्य, फोर में भविष्य में भुगतान करना। तो कूट के अनुसार सही उत्तर को चुनना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में सभी। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 96 है, भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक में है यह भारत का केंद्रीय बैंक है, दो में है वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ, थ्री में है यह सरकार के लिए बैंकों के रूप में कार्य करता है, फोर में है यह अर्थव्यवस्था के विदेशी मुद्रा भंडार का संरक्षक है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक तीन चार। आपका एक और तीन और चार आपका कथन सही। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 97 है, निम्नलिखित में से कौन से आर्थिक विकास के आर्थिक निर्धारक है? ए में प्राकृतिक संसाधन, दो में मानव संसाधन, थ्री में पूंजी निर्माण, फोर में प्रौद्योगिकी। तो नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर को चुनना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में सभी। आपका उत्तर सही है। क्वेश्चन नंबर 98 है, वस्तु विनिमय प्रणाली के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक में है यह एक प्रकार के उत्पादों और सेवाओं के बदले दूसरे प्रकार के उत्पादों और सेवाओं को व्यापार को दर्शाता है। दो में इस प्रणाली में धन की भागीदारी थी। थ्री में है इस प्रणाली में एक समान समस्या आवश्यकताओं के दोहरे संयोग का अभाव है। उपयुक्त में से कौन कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और तीन आपका सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 99 है, निम्नलिखित में से किस उत्पाद के कारक के रूप में जाना जाता है? ए में भूमि, दो में श्रम, थ्री में पूंजी और फोर में उद्यमिता। तो नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर को चुनना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में सभी। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, किस बैंक का ऋण सृजन क्षमता पर निर्भर करता है?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, वैधानिक तरलता अनुपात पर आपको निर्भर करता है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे 101, बिहार लघु उद्यमी योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक में है इसका उद्देश्य उन 9.4 मिलियन से अधिक गरीब परिवारों को रोजगार के अवसर प्रदान करना है जिसकी मासिक आय 10,000 से कम है। दो में है बिहार सरकार स्वरोजगार के अवसर उत्पन्न करने के लिए प्रत्येक गरीब परिवार को 2 लाख की वित्तीय सहायता प्रदान करेगा। उपयुक्त में से कथन सही है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है, निम्नलिखित में से कौन समाजवादी अर्थव्यवस्था की मूलभूत विशेषताओं का सर्वोत्तम वर्णन करता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, केंद्रीय नियोजन और संसाधनों का नियंत्रण। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 103 है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी अर्थव्यवस्था में दीर्घकालिक आर्थिक विकास का निर्धारक माना जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मानव पूंजी में निवेश का। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 104 है, निम्नलिखित में से कौन से अक्सर जन समाचारों में रहने वाले पद विडौलीकरण का सर्वोत्तम वर्णन करता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इसका तात्पर्य घरेलू अर्थव्यवस्था पर अमेरिकी डॉलर के प्रभाव को कम करना है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 105 देखेंगे, बिजनेस इन्वायरमेंट रैंकिंग जारी की जाती है। इसका राइट आंसर होगा option C, C Economist Intelligence Unit द्वारा बिजनेस इन्वायरमेंट रैंकिंग जारी की जाती है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 106 देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक विशिष्ट विशेषता है जो पूंजीगत वस्तुओं को मध्यवर्ती वस्तुओं से अलग करती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आपको पूंजीगत वस्तुओं का उपयोग मध्यवर्ती वस्तुओं के उत्पादन में किया जाता है, जबकि मध्यवर्ती वस्तुओं का उपयोग उपभोक्ता वस्तुओं के उत्पादन में किया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर 107 है, संघर्षग्रस्त इजराइल ने अपने नागरिकों को वापस लाने के लिए भारत ने निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑपरेशन अजय शुरुआत किया। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 108 है, निम्नलिखित में से कौन से खेल को 2028 ओलंपिक खेलों में शामिल करने का प्रस्ताव है। ए में cricket, T twenty, flag football, three में स्क्वैश और फोर में है लैक्रॉस। नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर को चुनना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में सभी को आपको ओलंपिक खेल 2028 में शामिल करने का सोचा गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर 109 है, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटक संगठन यूएनडब्ल्यूटीओ द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटक ग्राम का पुरस्कार थोडोग्राम किस भारतीय राज्य में अवस्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गुजरात में आपको स्थित है धोडोग्राम। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 110 है, निम्नलिखित में से किस स्मारक को विश्व का आठवां अजूबा घोषित किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अंकोर वाट को आठवां अजूबा घोषित किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 111 है, हाल ही में लाकाडोंग हल्दी, लाकाडोंग हल्दी को भौगोलिक उपदर्शन प्रमाण जीआई टैग दिया गया, यह निम्नलिखित में किस राज्य से संबंधित है? इसका किस राज्य से संबंधित है? इसका राइट आंसर होगा आपको बी, मेघालय से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 112 है, हाल ही में निम्नलिखित में से किन स्थानों को संस्कृति विरासत संरक्षण 2023 हेतु यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार में प्रतिष्ठित स्थान प्राप्त हुआ है? ए में रामबाग गेट, दो में पिपली हवेली, थ्री में है चर्च ऑफ एपिफेनी। तो नीचे दिए कोट को सही उत्तर को चुनना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक, दो और तीन आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 113 है, पीएम स्वनिधि ऐप निम्नलिखित में किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा पीएम स्वनिधि ऐप लॉन्च किया गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 114 है, प्रोजेक्ट कुबेर शुरू किया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, भारतीय स्टेट बैंक द्वारा प्रोजेक्ट कुबेर शुरू किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 115 देखेंगे, विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया में अपनी पहली समर्पित सड़क सुरक्षा परियोजना निम्नलिखित में से किस देश के साथ शुरू की है?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बांग्लादेश के साथ शुरू की है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 116 है, ऑपरेशन बॉर्डर स्क्वाड एक संयुक्त अभियान है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच ऑपरेशन बॉर्डर स्क्वाड एक संयुक्त अभियान है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 117 है, भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए ई केयर पोर्टल का उद्देश्य क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, भारतीयों के पार्थिव शरीर को विदेश से लाने की सुविधा प्रदान करना ई केयर पोर्टल है। भारतीयों को पार्थिव शरीर को विदेश से लाने की सुविधा प्रदान करना, इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 118 है, इकोलोकेशन कभी-कभी समाचारों में देखा जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह एक तकनीक है जिसका उपयोग कुछ जानवर ध्वनि तरंगों का उपयोग करके वस्तुओं को नेविगेट करने एवं खोजने के लिए करते हैं। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 119 है, ट्रांसजेंडर के लिए भारत का पहला ओपीडी खोला गया है। इसका राइट आंसर होगा option B, Ram Manohar Lohia RML अस्पताल दिल्ली में खोला गया है। क्वेश्चन नंबर 120 है, प्रोजेक्ट नमन का पहल है। प्रोजेक्ट नमन एक पहल है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, भारतीय सेना का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 121 देखेंगे, अड़सठवीं जूनियर राष्ट्रीय वॉलीबॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप का आयोजन की गई थी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पटना में। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 122 देखेंगे, भारत के जलवायु परिवर्तन के प्रति 20 संवेदनशील जिलों में बिहार के कितने जिले शामिल किए गए हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 14 जिले को शामिल किया गया है। क्वेश्चन नंबर 123 देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे बिहार विद्युत विनियामक आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आमिर सुहानी, सुहानी को नियुक्त किया गया। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 124 है, विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ विजडम गंगा नदी के तट पर स्थापित की जाएगी, यह संबंधित है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, राजेंद्र प्रसाद का। क्या नाम है? स्टैचू ऑफ विजडम, ये गंगा नदी के किनारे स्थापित किया जाएगा राजेंद्र प्रसाद का। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 125 है, हाल ही में निम्नलिखित में किस स्थान पर 3 दिवसीय भोजपुरी महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया?
इसका राइट आंसर होगा option A, Port Louis Mauritius में आयोजन किया गया। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 126 है, हाल ही में पटना में बिहारी व्यंजनों को बढ़ावा देने वाले कार्यक्रम का नाम क्या था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पंगत नाम था। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 127 है, हाल ही में स्वर्णिम मिथिला शिखर सम्मेलन बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया गया था? इसका राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मधुमी, मधुबनी में आयोजित किया गया था। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 128 है, अभिनेता संजय मिश्रा अभिनीत निम्नलिखित में से किस हिंदी लघु फिल्म ने हाल ही में प्रतिष्ठित shorts, shorts film festival Asia 2023 में एशिया अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता जीती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, गिद्ध। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 129 है, किस संगठन ने बिहार के राजमार्गों के उन्नयन के लिए दो सौ पंचानवे मिलियन डॉलर ऋण के लिए भारत सरकार के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एशियाई विकास बैंक के साथ समझौता किया। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 130 देखेंगे, किस पैरालंपिक चैंपियन ने हाल ही में Thailand para badminton international tournament में दो स्वर्ण पदक जीते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रमोद भगत ने जीते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 है, भगवान हरिहर की दुर्लभ मूर्ति बिहार के किस जिले में खोजी गई है, गई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, नवादा में खोजी गई थी। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 132 है, नवीनतम पक्षी गणना 2023 में बिहार में पक्षियों की कितनी प्रजातियां पाई गई हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 205 प्रजातियां पाई गई हैं। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 133 है, हाल ही में किस सरकारी विभाग में जल प्रबंधन उद्देश्य के लिए बिहार के गया जिले में गोरलैंड ट्रेच का निर्माण किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लघु जल संसाधन विभाग का निर्माण किया गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 124 है, रॉ के नवनियुक्त प्रमुख रवि सिन्हा बिहार के किस जिले से हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, भोजपुर जिले से हैं। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 135 है, हाल ही में बिहार के मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, न्यायमूर्ति अनंत मोहन बदर को आपको बिहार मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किए गए। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 136 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है एस्थर डुफ्लो ने अर्थशास्त्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया। दो में है 2023 के अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार महिलाओं के श्रम बाजार परिणामों को समाज को आगे बढ़ाने के लिए दिया गया। उपयुक्त में से कौन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। क्वेश्चन नंबर 137 है, केंद्रीय बजट 2024-25 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है वित्तीय और गैर वित्तीय परिसंपत्तियों की दीर्घकालीन पूंजीगत लाभ एल टी सी जी कर की दर 10% वृद्धि कर 15% कर दी गई। दो में है अल्प अवधि पूंजीगत लाभ एस टी सी जी कर की दर 15 से वृद्धि कर 20 कर दी गई है। इसका राइट आंसर होगा आपको ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर 138 है, बिहार के किस देश के साथ व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता सी ई पी ए पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यूएई के साथ आपको हस्ताक्षर किए। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस है, आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत की अर्थव्यवस्था की स्थिति का वर्णन करता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सॉरी फर्स्ट में है वित्त वर्ष 2024 के दौरान भारत का वास्तविक जीडीपी में 7.5% वृद्धि हुई। दूसरा में है वित्त वर्ष 2014 में 24 में वर्तमान मूल्यों की कुल सकल मूल्य वर्धन जीवीए में कृषि उद्योग और सेवा क्षेत्र के योगदान क्रमशः 17.7%, 27.6% और 54.7% था। थ्री में है केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा 2023 में सकल घरेलू उत्पाद का 6.4% से घटाकर वित्त वर्ष 24 में 5.6% हो गया। फोर में है वित्त वर्ष 2024-25 में भारत की वास्तविक जीडीपी 6.5% से 7% के बीच बढ़ने का अनुमान है। उपयुक्त में से कौन उत्तर सही है? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन बी, 2, 3 और 4 हो जाएगा। आपका 2, 3, 4 आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा।
क्वेश्चन नंबर 140 है, बिहार के निम्नलिखित में से किस शिक्षक को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 के लिए चयनित किया गया है? ए में सिकंदर कुमार सुमन, दो में शशि कुमार सुमन, थ्री में सुमन झा और फोर में है डॉक्टर मीनाक्षी कुमारी। तो दिए गए कूट को सही उत्तर को आपको चुन करना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक और चार। आपको एक और चार सिकंदर कुमार सुमन और डॉक्टर लक्ष्मी कुमारी आपको सही उत्तर होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। दोस्तों आपको 141 से मैच चालू होता है, आपको आंसर बता दिया जाएगा, इसे आप स्वयं बना लें। साथ ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए देखते हैं मैथ 141 का होगा राइट आंसर आपको बी। क्वेश्चन नंबर 142 का राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 143 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 144 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 145 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 146 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 147 का राइट आंसर हो जाएगा आपको ए। क्वेश्चन नंबर 148 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 150 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। आपका दृष्टि आईएएस जो कोचिंग, कोचिंग का किताब निकाला गया है Bpsc Set Practice का, आपका सेट नंबर दो यहीं पर समाप्त होता है। फिर आपको कुछ ही देर में सेट नंबर तीन हम लेके आएंगे। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।